बच्चों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का DSR4U में। मैंने अभी तक आप लोगों को जितने इंपॉर्टेंट दिए हैं उन सभी का आपने अध्ययन कर लिया होगा। अब हम बात करते हैं आगे की। आज हम पढ़ेंगे बच्चों जनसंघर्ष और आंदोलन से। मैं अर्थशास्त्र वाला जो आपका टॉपिक है, आपका सॉरी राजनीति शास्त्र वाला जो टॉपिक है उसको मैं पढ़ा रहा हूँ और इसके पहले तक के मैंने दे दिए हैं। बात करते हैं जनसंघर्ष और आंदोलन की, तो देखें इसमें आपका केवल और केवल ऑब्जेक्टिव आना है एक नंबर का, तो वो ऑब्जेक्टिव में आप लोगों को पढ़ लेना है। सबसे पहले तो ये पढ़ लीजिएगा फेड कोर संगठन क्या है। तो फेड कोर संगठन कहाँ पर सक्रिय है? तो ये सक्रिय है बच्चों बोलीविया में। कहाँ पे है? बोलीविया में, याद कर लीजिएगा। जर्मनी नहीं तो वोट नहीं का ऐलान जनता द्वारा किया गया था। कहाँ पे किया गया था? ये किया गया था बच्चों इंडोनेशिया में, ठीक है। फिर जल युद्ध कहाँ चला था? तो वही बोलीविया में चला था जल युद्ध। बोलीविया में एक प्रॉब्लम हुई थी, अभी मैं आगे बता रहा हूँ आपको। तोड़ो और रोपो का आंदोलन कहाँ पे चलाया गया था? मतलब तोड़ दो और फिर लगा दो, तोड़ो और रोपो, तो ये चला था बच्चों कर्नाटक में। फिर इसके बाद काठमांडू नेपाल की राजधानी है, सही है या गलत है? तो बच्चों ये सत्य है। फिर दबाव समूह राजनीति में प्रत्यक्ष भाग लेते हैं, नहीं लेते बच्चों ये भाग, ये अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते, तो ये असत्य होगा, याद कर लीजिएगा आप लोग। फिर यहाँ खालिस्तान में पूछा जा सकता है वही चीज़, काठमांडू नेपाल की राजधानी है, ठीक है। फिर यहाँ पे और भी हैं जो कि जैसे ये देख लीजिए चिपको आंदोलन क्या है, तो चिपको आंदोलन एक दबाव समूह होता है, ठीक है। आरटीआई एक्ट कब पारित हुआ था इसको भी तैयार कर लीजिएगा, तो ये हुआ था 2005 में। नर्मदा बचाओ आंदोलन के नेता
बच्चों पढ़ाई में डाउट आ रहे हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, तो घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड में उसका तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं, IIT-JEE या फिर NEET का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास 9वीं से 12वीं IIT-JEE और NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेके आए हैं रैंक 1। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
कौन है? तो मेधा पाटकर हैं। NAPM इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखें आप यहाँ लिखा हुआ है national alliance for people movement, national alliance for people movement. Wangari Maathai कौन थी? तो बच्चों ये वांगरी माथाई के बारे में पूछा गया है। ये जो थी ये ग्रीन बेल्ट मूवमेंट की प्रणेता थी। आप लोगों के पास जो हाफ ईयरली का पेपर है अर्धवार्षिक परीक्षा में ये ऑप्शन आया था ग्रीन बेल्ट मूवमेंट में कौन रही शामिल, थी कौन थी? वांगरी माथाई। इनको आप पढ़ लीजिएगा।
फिर इसके अलावा देखें आपका जो प्री बोर्ड है, प्री बोर्ड में भी ये पूछा गया है फेड कोर संगठन कहाँ से रिलेटेड है, यह ऑप्शन दिए थे, तो ये कहाँ से था, बोलीविया थे। तो बच्चों इनको आप लोगों को पढ़ लेना है, छोटे-छोटे प्रश्न हैं, एक नंबर के पूछे जा सकते हैं। अब जैसे कि भारत के पांच दबाव समूहों के नाम, तो इस टाइप से ऑब्जेक्टिव आ सकता है। ट्रेड यूनियन क्या है और सामने ऑप्शन दे देंगे दबाव समूह, तो इस तरीके से आपको लगा देना है, ठीक है। दबाव समूह क्या होते हैं ये पूरा मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ इसकी डेफिनेशन, क्योंकि आगे आपको ये प्रश्न आने वाला है। दबाव समूह ऐसे संगठन होते हैं जो सरकार की नीतियों को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। इनका निर्माण तब होता है जब समान व्यवसाय हित या इच्छा या विचार चाहने वाले लोग समान लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एकजुट हो जाते हैं। मतलब बहुत सारे ऐसे लोग, जैसे मान लो की बात अभी आप लोगों का पेपर में कुछ प्रश्न जो हैं आउट ऑफ कवरेज एरिया आ रहे हैं, मतलब कि प्रश्न पत्र से हट के आ रहे हैं। अगर पूरे स्टूडेंट्स चाहें और सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दें तो सरकार को फिर ज़बरदस्ती मतलब कि मजबूरन में पासिंग मार्क्स दे करके सारे बच्चों को फिर से पास करना पड़ेगा अगर जो बच्चे फेल हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, दबाव समूह हो जाएंगे, क्योंकि आपके क्या थे, सभी लोगों के समान व्यवसाय थे, मतलब सब आप स्टूडेंट थे, सबका हित एक सा था, मतलब आप सभी लोग चाह रहे थे कि आपका पेपर सही चला जाए, सबकी इच्छा एक सी थी, विचार एक सा था, और इस आप सभी लोग क्या पाना चाहते थे, समान लक्ष्य को। समान लक्ष्य मतलब कि बच्चों आप सभी चाहते थे आपको साथ जो गलत हुआ है वो सही किया जाए। तो इसी प्रकार का जो संगठन कहलाता है ये क्या कहलाता है बच्चों, दबाव समूह। ये क्या करते हैं, प्रेशर बनाते हैं। इसके उदाहरण देख लीजिए, व्यापार संगठन, डॉक्टरों का संगठन, शिक्षकों का संगठन, वकीलों का संगठन, ये सारी चीज़ें इसको देख लीजिएगा। इसके बाद बच्चों ये देखें आप फेडकोर संगठन के बारे में आप लोगों को मैं बता दूं, इसको पढ़ लीजिएगा अच्छे से। पानी के निजीकरण, हुआ क्या था कि बोलीविया नामक देश में पानी बेच दिया गया था। पानी बेच दिया गया था मतलब कि वहाँ की सरकार ने पानी पर ज़बरदस्ती का टैक्स लगा दी थी, मतलब फ्री में कोई पानी यूज़ नहीं कर सकता, किसी भी प्रकार का पानी अगर आप यूज कर रहे हैं तो आपको सरकार को टैक्स देना पड़ेगा। तो वही चीज़ है, पानी के निजीकरण के खिलाफ बोलीविया में जो एक आंदोलन चला, इस आंदोलन का नेतृत्व फेडकोर नामक संगठन ने किया। तो वहाँ पे बच्चों लड़ाई शुरू हो गई पानी को लेकर के, जनता में बहुत ज़्यादा नाराज़गी हो गई। तो एक संगठन जिसका नाम था फेडकोर, ये सामने आया और इसने जनता के साथ मिलकर के सरकार से लड़ने का मूड बनाया। इस संगठन में कौन-कौन शामिल थे, इंजीनियर, पर्यावरणविद समेत स्थानीय कामकाजी लोग थे, ठीक है। इस संगठन को किस किस का सपोर्ट मिला था बच्चों, किसानों का मिला था क्योंकि खेती में उनको पानी चाहिए, मजदूरों का संगठन मिला था जो मजदूर काम करते थे क्योंकि गरीब आदमी कहाँ से पानी का टैक्स चुकाएगा। छात्रों ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। इन सभी की सपोर्ट करने के लिए स्टूडेंट भी आए थे आगे। तथा शहर में बढ़ती बेघर बार बच्चों की आबादी, मतलब कि जो शहर के गरीब परिवार के तबके थे और मतलब जहाँ पे ज़्यादा आबादी थी वहाँ के बच्चों का भी समर्थन मिला था। तो ये पूरा आप लोग देख लीजिएगा, इसको तैयार कर लीजिएगा। जन आंदोलन क्या है, देखें जन आंदोलन।
ऐसे समूह या संगठन जो किसी खास हित की बजाय सामूहिक हित का प्रतिनिधित्व करते हैं, इनका लक्ष्य अपने सदस्यों को नहीं बल्कि किन्हीं और की भी मदद करना होता है। यह जन सामान्य के हितों के लिए संघर्ष करते हैं, जन आंदोलन कहे जाते हैं। मतलब जन मतलब जनता और आंदोलन मतलब आंदोलन। तो जनता के लिए जो आंदोलन चलाया जाता है, जनता के हित के लिए, जनता की भलाई के लिए, उसे ही हम जन आंदोलन कहते हैं। अब बच्चे, कुछ लोग आप लोग मुझसे बोलते हो कि एक नंबर के यहाँ से प्रश्न पूछे जाने हैं, आप ये बड़े प्रश्न क्यों समझा रहे हैं? मैं बड़ा प्रश्न नहीं समझा रहा, ये पूछा जा सकता है एक वाक्य के उत्तर में, तो आपको लिखना पड़ेगा ना कि जन आंदोलन क्या होता है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ। अब ये बोलीविया के जन आंदोलन को समझाइए, तो बोलीविया के जन आंदोलन को भी आप समझ लें क्योंकि ये आगे प्रश्न मिलेगा आगे के चैप्टर में। बोलीविया कहाँ का देश है? बोलीविया लैटिन अमेरिका का एक निर्धन देश है। लैटिन या हिंदी में लातिनी बोलते हैं। बोलीविया लातिनी अमेरिका का एक निर्धन देश है। यहाँ के लोगों ने पानी के निजीकरण के खिलाफ एक सफल संघर्ष चलाया। विश्व बैंक ने यहाँ की सरकार पर नगर पालिका द्वारा की जा रही जलापूर्ति से अपना नियंत्रण छोड़ने के लिए दबाव डाला। विश्व जब इनने आंदोलन चलाया तो विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक जो होता है, उसने वहाँ की नगर पालिका से बोला कि आप लोग ये गलत कर रहे हैं, आप ऐसा मत कर, मत कीजिए, पानी को आप जो बेच रहे हैं या पानी पे आपने कब्जा कर रहे हैं इसको छोड़िए। सरकार ने कोचबम्बा शहर से जलापूर्ति के अधिकार एक बहुराष्ट्रीय कंपनी को बेच दिए। सरकार ने वहाँ की क्या किया था कि एक कंपनी रही, बाहर की कंपनी, बहुराष्ट्रीय कंपनी, उसको बेच दिए थे ये अधिकार कि वो चाहे तो अपने हिसाब से जैसा चाहे पानी को सप्लाई कर सकती, बेच सकती है। इस कंपनी ने पानी की कीमत में चार गुना वृद्धि कर दी। हुआ ये कि जो पानी रहा उसके रेट बढ़ा दिए उसने, जिससे लोगों को पानी का मासिक बिल एक हज़ार रुपये पहुंच गया। जिससे क्या होने लगा, लोगों को पानी का जो बिल था वो एक हज़ार रुपये महीने लगने लगा। बच्चों, ये जो आंदोलन था बहुत पहले चला था, एक हज़ार रुपये उस टाइम के आज के पचास हज़ार रुपये के बराबर हैं। जबकि बोलीविया के लोगों की औसत या पाँच हज़ार रुपये औसत आय, औसत आय पाँच हज़ार रुपये महीना थी। मतलब वहाँ की पब्लिक मुश्किल से पाँच हज़ार रुपये कमाती थी महीना। औसत आय, औसत आय मतलब सबकी इनकम मिला के बात की जा रही है। अब उसमें से एक हज़ार तो खाली पानी का टैक्स लग जाता था। इसके फलस्वरूप जन आंदोलन भड़क उठा। ठीक है, बस इतना ही आप लिखते हैं तो भी चलेगा। आगे एक लाइन और देख लें। अंत में सरकार को आंदोलन, यहाँ पे आपको लिखना है अंत में, अंत में आपको क्या लिख देना है लास्ट में, यहाँ पे एक लाइन, लास्ट में क्या हुआ था फिर, सरकार को अंत में, अंत में सरकार को आंदोलनकारियों की सभी मांगें माननी पड़ी एवं बहुराष्ट्रीय कंपनी के साथ किया गया करार निरस्त कर दिया गया और जला और बस ठीक है।
खत्म। ठीक है, आया समझ में आप लोगों को क्या हुआ था वहाँ पे? वहाँ पे पानी को बेच दिया गया था और मतलब पानी का निजीकरण कर लिया गया था। कहाँ का? बोलीविया की नगर पालिका के द्वारा, जिस पर विश्व बैंक ने आपत्ति उठाई और बोला कि आप ये नियंत्रण छोड़ दें। कि हुआ ये था कि वहाँ की सरकार ने जो अपना पानी था वो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी को बेच दिया था उसका अधिकार, तो उसने क्या किया था, उसके रेट बढ़ा दिए थे पानी के, चार गुना अधिक बढ़ा दिए थे। तो पूरी घटना आपको मैंने बता दी, इसको आप लोग तैयार कर लीजिएगा। अब इसके बाद आगे देखें आप, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दबाव समूह और राजनीतिक दल में अंतर, इसका उत्तर मैं आपको आगे देने वाला हूँ। फिर बोलीविया में सोशलिस्ट पार्टी के जन आंदोलन को समझाइए, तो ये वही प्रश्न है बच्चों, यही जो अभी मैंने बताया सोशलिस्ट पार्टी का जन आंदोलन, और ये एक ही चीज़ है। देखो ये वही लिखा जी, पानी के निजीकरण के खिलाफ, यहाँ भी देखें जी पानी के निजीकरण के खिलाफ। तो बच्चों ये दो में से कोई भी प्रश्न आ जाए, अगर जैसे आपको प्रश्न आ गया क्या बोलीविया के जन आंदोलन को समझाइए, बोलीविया की घटना को समझाइए, कुछ भी आ जाए तो आपको ये पूरा टॉपिक लिख देना है जो अभी मैंने आप लोगों को समझाया। बच्चों यहाँ पे ये अध्याय हमारा फिनिश हो गया। अब हम मिलते हैं अपने अगले अध्याय में, राजनीतिक दल। तो बच्चों जो ये राजनीतिक दल वाला टॉपिक है, राजनीतिक दल में बच्चों चार प्रश्न पूछे जाने हैं एक एक नंबर के, ठीक है, सॉरी चार नंबर दिए गए हैं, एक प्रश्न आना एक नंबर का और एक प्रश्न आना है तीन नंबर का। तो इसको आप लोग देख लें। सबसे पहले तो आप लोग को ऑब्जेक्टिव की बात कर लेते हैं, तो ऑब्जेक्टिव देख लें आप लोग कौन कौन से हैं। जैसे कि ये देख लीजिएगा, किशन पटनायक किस प्रदेश से संबंधित हैं, तो ये किस प्रदेश से संबंधित हैं, ये हैं बेटा उड़ीसा से, ठीक है। द्विदलीय शासन व्यवस्था कहाँ पे है, मतलब एक ऐसा देश जहाँ पे दो दल, हमारे देश में क्या होता है एक ही दल अपना सत्ता में काम करता है, दूसरा दल को मौका नहीं मिलता। मगर एक ऐसा देश भी है बच्चों जहाँ दो दल मिल करके, मतलब कि हमारे देश में क्या है एक ही प्रधानमंत्री होता है, मगर एक ऐसा देश है जहाँ दो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ बता रहे हैं यहाँ पे, द्विदलीय शासन व्यवस्था कहाँ पे है, तो ये है बच्चों अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका में द्विदलीय शासन व्यवस्था है, ये उत्तर दे रहे हैं इसका अमेरिका। फिर इसके बाद जनसंघ के संस्थापक थे, तो जनसंघ की स्थापना की थी किसने, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने, याद रखिएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी। भारत का सबसे पुराना राजनीतिक दल कौन सा है, तो ये है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये भारत का सबसे पुराना राजनीतिक दल है, याद कर लीजिएगा। इसके बाद रिक्त स्थान देख लीजिएगा, भारत में कैसी राजनीति व्यवस्था है, तो बच्चों बहुदलीय राजनीति व्यवस्था है। यहाँ पे देखिए हर राज्य में, किसी राज्य में आम आदमी पार्टी की सरकार है, किसी में समाजवादी पार्टी या बहुजन समाजवादी पार्टी, या फिर कितनी सारी पार्टियाँ हैं हमारे देश में। तो यहाँ पे बहुदलीय राजनीति व्यवस्था है। एक दलीय व्यवस्था कहाँ पे है बच्चों, चीन में। चीन में केवल और केवल एक ही दल है चाइना में, ठीक है। फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी बच्चों ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी उन्नीस सौ पचासी के आसपास। तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। इसके बाद देखें आगे देख लेते हैं, ये प्रश्न पढ़ लीजिएगा अच्छे से। राजनीतिक दल को मान्यता कौन देता है, तो कौन देता है बच्चों, चुनाव आयोग उसको मान्यता देता है। फिर शपथ पत्र क्या होता है, ये प्रश्न पूछे गए हैं।
एक लिखित दस्तावेज जो किसी न्यायालय द्वारा नियुक्त शपथ पत्र अधिकारी के समक्ष अपनी सहमति से दिया गया कथन है, ठीक है, या दिया जाता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, शपथ पत्र कहते हैं। क्या? एक ऐसा लिखित दस्तावेज जो किसी न्यायालय द्वारा नियुक्ति शपथ पत्र अधिकारी के समक्ष अपनी सहमति से दिया जाता है, उसे हम शपथ पत्र कहते हैं। तो इसको आप लोग तैयार कर लीजिएगा। फिर इसके बाद आप लोगों को और भी देख लें हम, ये देखिए तीन नंबर के प्रश्न, राजनीतिक दल की परिभाषा देना है। तो राजनीतिक दल क्या होता है? एक राजनीतिक दल लोगों का वह समूह होता है या ऐसा समूह होता है जो साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं। आपको मालूम है नेता लोग क्या करते हैं, मतलब राजनीति पार्टी क्या करती हैं, चुनाव लड़ती हैं, सत्ता में भागीदारी करते हैं, फिर वो मंत्री बन जाते हैं और समाज के विकास के लिए कुछ नीतियों और कार्यक्रमों पर सहमत होते हैं, उन पर काम करते हैं। सम और समाज के लिए विकास के लिए कुछ नीतियों एवं कार्यक्रम पर मिलकर काम करते हैं, ठीक है, सहमत होते हैं और मिलकर काम करते हैं। पूरा लिख दीजिएगा। क्या होते हैं राजनीतिक दल? ये एक लोगों का समूह होता है, ये चुनाव लड़ते हैं, सत्ता में भागीदारी करते हैं और समाज के हित के लिए कुछ काम करते हैं, ये लिख दीजिएगा। फिर भारत की चार मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के नाम। तो भारत में आपको चार या पांच पार्टियों के नाम लिख देना, जैसे आप लिख देना कांग्रेस, बीजेपी और आम आदमी पार्टी लिख देना, और और भी आपको लिख देना सीपीआई, सीपीआई टीएमसी, ये जो है बसपा, जो जो आपको याद हो याद कर लेना। चार पार्टियों के नाम कम से कम कौन कौन से, जैसे कि भाजपा, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनतांत्रिक दल, जो भी है आपको पढ़ लीजिएगा। अब देखें यहाँ पे ये प्रश्न इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी आप देख लेना बहुदलीय व्यवस्था क्या है। तो देखें बहुदलीय प्रणाली में अनेक राजनीतिक दल होते हैं, किंतु सभी दलों की स्थिति समान नहीं होती। हमारे देश में बहुदलीय राजनीतिक प्रणाली है, ठीक है, बस इतना लिख देना। फिर जब किसी एक दल का बहुमत नहीं आता तो देश का प्रांत में साझा सरकार बनाई जाती है। साझा या गठबंधन सरकार में दो या अधिक दल शामिल होते हैं। इतना आप लिख देना शुरू का, बस इतना ही पर्याप्त है। इसके बाद है राजनीतिक दलों को मान्यता कैसे प्राप्त होती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। देश की हर पार्टी को निर्वाचन आयोग में अपना पंजीकरण कराना पड़ता है। कहाँ से एक लाइसेंस लेना पड़ता है, कहाँ से बच्चों, नेता लोग जो होते हैं उनकी पार्टी को कहाँ से लाइसेंस लेना पड़ता है, निर्वाचन आयोग से। तो देश की हर पार्टी को निर्वाचन आयोग में अपना पंजीकरण, वही लाइसेंस, पंजीकरण कराना पड़ता है। आयोग सभी दलों को समान मानता है और यह बड़े और स्थापित दलों को कुछ विशेष सुविधाएं देता है। देखो सबको तो वो सपोर्ट करता है, मगर जो बड़ी पार्टियां होती हैं, आज हमारे देश में जो बड़ी पार्टियां हैं जैसे कांग्रेस, भाजपा, ये सारी, इनको कुछ विशेष सुविधाएं देता है। इन्हें अलग चुनाव चिन्ह दिया जाता है जिसका प्रयोग पार्टी का अधिकृत उम्मीदवार ही कर सकता है। इस विशेषा विशेषाधिकार और कुछ अन्य नाम पाने वाली पार्टियों को ही मान्यता प्राप्त दल कहते हैं। ठीक है, तो क्या होता है, जो भी पार्टियां राजनीतिक पार्टियां होती हैं ये अपना पंजीकरण कहाँ कराती हैं बच्चों, निर्वाचन आयोग में। और निर्वाचन आयोग उन्हें एक चुनाव चिन्ह प्रदान करता है जिस पर पार्टी का कोई भी नेता या व्यक्ति चुनाव लड़ता है। ठीक है, और जिनको ये पार्टियां सपोर्ट कर देती, निर्वाचन आयोग जिनको मान्य कर देता है, वही मान्यता प्राप्त दल कहलाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद दल बदल विधेयक क्या है? दल बदल विधेयक मालूम क्या होता है बच्चा? पाला बदल लेना। जैसे आप लोग मतलब नेताओं की बात कर रहे हैं, क्या होता है कभी कभी कुछ नेता अपने प्रॉफिट के लिए एक पार्टी छोड़ करके दूसरी पार्टी में शामिल हो जाते हैं, इसे ही दल बदल कहते हैं। ये बोल रहे हैं क्या, विधायिका के लिए किसी दल विशेष से निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधि का उस दल को छोड़कर किसी अन्य दल में चले जाना दल बदल कहलाता है। इसे रोकने के लिए संविधान में संशोधन किया गया। कानून के अनुसार अपना दल बदलने वाले सांसद विधायक को अपनी सीट भी गंवानी होगी। इस नए कानून से दल बदल में कमी आई है। देख लेना आप लोग, ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला। राजनीतिक दल के कार्य बताना है। अब जो भी नेता लोग बनते हैं इनके काम क्या होते हैं, तो पहला क्या है, सबसे पहला काम तो ये अपनी पार्टी का गुणगान गाते हैं। राजनीतिक दल अपनी पार्टी का प्रचार प्रसार करते हैं। फिर दूसरा, पहले अपनी पार्टी की बात बताएंगे, फिर वो बोलेंगे कि अरे मैं ऐसा करता हूँ, हमारी पार्टी ने ये किया वो किया। तो ये दल अपनी विचारधारा का प्रचार प्रसार करते हैं। फिर वो क्या करते हैं, अपनी विचारधारा मतलब उनकी जो विचार है वो उनका प्रचार प्रसार करेंगे। फिर तीसरा है, फिर वो क्या कहते हैं, आप हमें वोट दें, हम आपके लिए ये करेंगे वो करेंगे। तो राजनीतिक दल जनता को अपने पक्ष में करने के लिए कार्य करते हैं, वो अपने पक्ष में मिलाने के लिए कोशिश करते हैं। फिर चौथा है, इसके बाद कुछ बच गया तो ये जनता के हितों के लिए काम करते हैं। अगर उनके पास फिर टाइम मिला तब जाके वो पहले तो जुमला मतलब जुमलेबाजी करते रहेंगे कि हम आपके लिए ये कर देंगे वो कर देंगे, मगर लास्ट में कहीं टाइम मिल गया तो फिर जनता के हितों के लिए काम करने लगते हैं। और पांचवा है, ये चुनाव में भाग लेकर सत्ता हासिल करना चाहते हैं। इनका मुख्य उद्देश्य कुछ नहीं होता बेटा जनता की सेवा का तेल लेने, इनका मुख्य उद्देश्य होता है ये सत्ता हासिल करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसको भी। फिर यहाँ पे एक प्रश्न पूछा गया था विपक्षी दल के कार्य, ये प्रश्न मैं आप लोगों को दिखा दूं। ये देखिए जरा आप, प्री Board exam में ये प्रश्न पूछा था उन्नीसवां नंबर, लोकतंत्र में विपक्ष की भूमिका पर प्रकाश डालिए। ध्यान दीजिएगा, विपक्ष की भूमिका तो ये वही है विपक्षी दल के कार्य। विपक्ष क्या करते हैं, तो देखो विपक्ष क्या होता है, ये विरोधी पक्ष जो होते हैं सरकार के कामकाज, नीतियों और असफलताओं की आलोचना करने का कार्य करते हैं। ये क्या करते हैं, इनका काम रहता पहला कि सरकार ने किया अच्छा काम किया है तो उसमें हमेशा खोट निकालें, मतलब उस पर प्रहार करते हैं कि ये सरकार ने ये गलत किया, उसमें और सुधार होना था, ये और वो फलाना ढिकाना। फिर दूसरा है, ये पॉइंट आप जरूर लिखना, वे तानाशाही सत्ता को अपनाने से रोकते हैं। अगर कोई सरकार ज़बरदस्ती गलत काम कर रही है, ज़बरदस्ती के नियम कानून लागू कर रही है, तो ये लोग क्या करते हैं, सरकारी जो तानाशाही सत्ता को अपनाने से रोकते हैं। फिर विरोधी पक्ष का काम विरोध करना है, पोल खोलना और सत्ता से उतारना माना जाता है। इनका मुख्य काम रहता है कि ये सरकार ने अगर कोई गलती की है उसकी पोल खोल देते जनता के सामने, ठीक है, विरोध करते हैं। फिर पांचवा है, इस प्रकार उनका उद्देश्य देश में एक बेहतर शासन सुनिश्चित करना होता है। ये चाहते हैं, अब देखो वो तो आ नहीं पाए सत्ता में, तो वो बाहर रहते हैं, तो ये चाहते हैं कि सरकार कोई गलत काम करे तो मैं हम उनके खिलाफ आवाज़ उठाएँ और सत्ता से उनको बाहर कर दें, ठीक है। फिर एक आध और देख लें तो बस ठीक है, पहला कर लेना, दूसरा कर लेना, चौथा और पांचवा, चार कार्य बता देना पर्याप्त है। अब एक और प्रश्न है, ये कह रहे हैं राजनीति दल लोकतंत्र के लिए आवश्यक है, समीक्षा कीजिए। तो देखें ये प्रश्न भी प्री बोर्ड में आया हुआ है। ये लोकतंत्र में राजनीतिक दल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब प्रश्न की प्रॉब्लम यही है बच्चों की आप लोगों को प्रश्न घुमा फिरा के पूछ लिया जा सकता है, तो इसको आपको तैयार कर लेना। क्या है राजनीतिक दल लोकतंत्र के लिए क्यों आवश्यक है? पहला, ये इसलिए आवश्यक है, पहला अपनी विचारधारा, कार्यक्रम और नीतियों को जनता के समक्ष रखना। राजनीतिक दल जो होती है अपनी पार्टी की विचारधारा, कार्यक्रम और नीतियों का प्रचार प्रसार करके उन्हें जनता के समक्ष रखते हैं। चुनाव लड़ना, दूसरा काम है इनका चुनाव लड़ना। वे क्या होता है, प्रत्येक राजनीतिक दल सत्ता हासिल करना चाहते हैं, इसके लिए वे चुनाव लड़ते हैं ताकि सत्ता प्राप्त करके वे शासन में भागीदारी कर सकें। तीसरा है विरोधी दल के रूप में कार्य करना। जो दल चुनाव नहीं जीत पाते वो क्या होते, विपक्षी दल कहलाते, बहुमत हासिल नहीं कर पाते वे विरोधी दल के रूप में कार्य करके सत्तारूढ़ दल पर अंकुश रखते हैं। चौथा है सरकार बनाना। जो दल बहुमत साबित कर लेते हैं, हासिल कर लेते हैं, वे चुनाव जीतकर सरकार बनाने का कार्य करते हैं। और पांचवा है शासन की नीतियों योजनाओं को जनता तक पहुंचाना। इनका काम होता है सरकार की जो योजनाएँ हैं वो जनता तक पहुंचाई जाएं, ठीक है। इसके बाद very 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 important question का आंसर आया, दबाव समूह और राजनीतिक दलों में क्या अंतर है बच्चों, इसको जरूर कर लीजिएगा। ये most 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 important question है, मैं आप लोगों को दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। कहें ये देखिएगा बच्चों, मेरा प्रयास है आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन अवेलेबल कराना। मैं उनको पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, फर्जी पेपर नहीं देता हूँ आप लोगों को। मेरा मुख्य उद्देश्य ये है कि आपके साथ कुछ भी गलत ना हो, जितना अधिक से अधिक आपका अच्छा हो सके तो वो अच्छा हो। और इस बात की जानकारी प्लीज़ अपने छोटे भाई बहनों को जरूर दे दिया कीजिए। देखें ये प्रश्न लिखा है, दबाव समूह राजनीतिक दल में क्या अंतर है। इसके नीचे देखें राजनीतिक दलों के प्रमुख कार्य, तो ये मैंने आप लोगों को अभी पढ़ा दिया है। अब आप देख लें दबाव समूह और राजनीतिक दलों में अंतर। देखें।
क्या होता है, राजनीतिक दलों की सत्ता में प्रत्यक्ष भागीदारी होती है। जो राजनीतिक दल होते हैं वो क्या करते हैं, सत्ता हासिल कर लेते हैं, मंत्री बन के बैठ जाते हैं। और दबाव समूह क्या होते हैं, इनका जो होता है ये प्रत्यक्ष भागीदारी या नियंत्रण का उद्देश्य नहीं रखते। ये क्या करते हैं, प्रत्यक्ष भागीदारी रखते हैं और ये प्रत्यक्ष भागीदारी नहीं रखते। फिर राजनीतिक दलों में के निर्माण में कुछ ही लोग भाग लेते हैं, इसमें क्या है, कुछ ही लोग भाग लेते हैं। और दबाव समूह में क्या, पूरा एक वर्ग। मैंने अभी बताया ना आप लोगों को कि अगर आप ही किसी बात को लेकर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दो तो आप सभी स्टूडेंट एक दबाव समूह बन जाएंगे, ठीक है। तो वही चीज़। फिर ये एक राजनीतिक दल, एक राजनीतिक दल में कई नेता हो सकते। राजनीतिक दल में क्या होते, कई नेता होते, और जो दबाव समूह होते हैं इसमें ऐसा नहीं होता, एक आध व्यक्ति नेता रहता बस। फिर पांचवा पॉइंट कर लेना, राजनीतिक दल सुसंगठित होते हैं, इनका एक पूरा सिस्टम होता है, जबकि दबाव समूहों का कोई संगठन नहीं होता या दबाव समूहों का संगठन ढीला ढाला होता है। तो बच्चों इन प्रश्नों को आप कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप तैयार कर लीजिएगा। तो बच्चों यहाँ पे हमारे ये दो अध्याय जो थे इसके इंपॉर्टेंट भी हो गए आपको। अगला वीडियो मैं बहुत जल्द दूंगा आपको, जिसमें देखो वीडियो ज़्यादा लंबा बनाने से क्या होता, मानसिक रूप से फिर दिमाग डाइवर्ट होने लगता, आप लोग फटाफट वीडियो को स्किप करने लगते क्योंकि आप भी बोर हो जाते। तो जितना मैं पढ़ा रहा हूँ इतना पढ़ो आप, इसको तैयार करो। बहुत जल्द अपना अगला वीडियो भी ले आऊँगा मैं। मिलते रहिए, मिलते हैं बहुत जल्द अपने अगले वीडियो में। तब तक पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।